हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको अमेरिका के ग्रामीण जीवन यानी विलेज लाइफ के बारे में बताएंगे। इस वीडियो को हमने पांच भागों में डिवाइड किया है ताकि हम आपको डिटेल में American village की इंफॉर्मेशन दे सकें। पहला भाग है विलेज इंट्रोडक्शन। इसमें हम आपको अमेरिका का गांव दिखाएंगे, वहां की एक सैर कराएंगे। दूसरे भाग में हम जानेंगे अमेरिकन गांव का जीवन कैसा होता है, American village life. तीसरे भाग में हम बताएंगे अमेरिका के गांव के लोग किस तरह का काम करते हैं, American village work type. और चौथे हिस्से में हम जानेंगे American village farming, America के लोग किस प्रकार की फार्मिंग करते हैं। और पांचवें हिस्से में हम जानेंगे कि American village people income, America के गांव के लोग की कितनी इनकम होती है। सो, दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। First, American village introduction. दोस्तों यह विलेज अमेरिका के पेंसिल्वेनिया राज्य में स्थित है। अमेरिका में गांवों को स्मॉल टाउन, Countryside या सब अर्बन कहा जाता है। इस वीडियो में जो गांव आप लोग देख रहे हो उसका नाम क्लेसबर्ग है। इस गांव की जनसंख्या करीबन दो हज़ार है। American village काफ़ी ज़्यादा डेवलप होते हैं और यहाँ के निवासी काफ़ी समृद्ध और संपन्न होते हैं। दोस्तों अब करते हैं एक सैर अमेरिका के गांव की, जहां आप देख सकते हो वहां के नज़ारे, वहां के घरों के डिज़ाइन, जिससे हमें आइडिया हो जाएगा कि अमेरिकन के विलेज या स्मॉल टाउन कैसे होते हैं। यहाँ के गांव वालों के प्रमुख व्यवसाय कृषि और पशुपालन का है। अमेरिका में गांव में जनसंख्या बहुत ही कम होती है और यहाँ पर लोगों के पास ज़मीन बहुत बड़ी मात्रा में होती है, जिससे यहाँ पर खेतीबाड़ी बहुत बड़े स्तर पर की जाती है। अमेरिकन किसानों के पास खेतीबाड़ी के लिए काफ़ी आधुनिक मशीनें होती हैं। दोस्तों जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हो, अमेरिकन गांव काफ़ी हरे भरे और यहाँ पर आबादी काफ़ी कम होती है। अधिकतर गांव अमेरिका में इसी तरह के होते हैं। इन गांवों में सारी बुनियादी सुविधाएं होती हैं, जैसा कि रोड, बिजली, पानी, हॉस्पिटल्स, फार्मर मार्केट आदि। दोस्तों अब नज़र डालते हैं American village life पर, अमेरिकन ग्रामीण जीवन। इस भाग में हम आपको अमेरिकन गांव क्लेसबर्ग में एक घर का टूर कराएंगे और साथ में जानेंगे कि अमेरिकन विलेजेस की दिनचर्या किस प्रकार की होती है। दोस्तों अब चलते हैं घर के अंदर और देखते हैं अमेरिकन गांव के घर का डिज़ाइन। अमेरिकन गांव के घरों का डिज़ाइन और घरों का इंटीरियर काफ़ी मॉडर्न और लग्जरियस होता है। यहाँ के गांव के अधिकांश घरों का डिज़ाइन एक ही नक्शे से बने होते हैं और घरों में सारी बुनियादी सुविधाएं होती हैं। जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हो, घर काफ़ी मॉडर्न और काफ़ी बड़ा है और सारी बुनियादी सुविधाओं से लैस है। दोस्तों अब देखते हैं अमेरिकन गांव की दिनचर्या। यहाँ पर गांव वालों के पास अपने रैंच और बड़े फार्म हाउस होते हैं, जहाँ पर वे अपने पशुपालन और अपने पशुओं को पालते हैं। उनके लिए चारे पानी की व्यवस्था भी यहीं की जाती है।
दोस्तों, रेंच उस जगह को कहते हैं जहां पर पालतू पशुओं को रखा जाता है। उनके लिए चरने के लिए मैदान होता है, पशुओं के लिए दाना पानी, चारा और सफाई की पूरी सुविधाएं होती है। अमेरिकन गांव वाले अधिकांश पशुपालन में गाय, घोड़े, मुर्गियां और सुअर पालते हैं। अमेरिकन गांव वालों का जीवन काफ़ी समृद्धशाली होता है क्योंकि यहाँ पर खेतीबाड़ी काफ़ी बड़े स्तर पर होती है और पशुपालन से भी अच्छी इनकम होती है। पशुपालन से गांव वाले दूध और मीट का व्यवसाय करते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं American village work type. America के गांव में किस प्रकार के काम होते हैं। Timber work in American village. America के गांव में लकड़ियों का काम काफ़ी ज़्यादा होता है और इसके लिए जंगलों में पेड़ों को काटने का काम मिलता है। अमेरिका में बहुत ज़्यादा घने और बड़े जंगल हैं और यहाँ पर पेड़ों को काटने के लिए एडवांस मशीनों का उपयोग किया जाता है। गांव के लोगों को इससे बहुत बड़ी मात्रा में मुनाफा होता है और टिम्बर इंडस्ट्री गांव का प्रमुख व्यवसाय भी है। इसके अलावा अमेरिकन गांव में पोल्ट्री फार्म भी काफ़ी बड़ा रोजगार और व्यवसाय है। यहाँ के पोल्ट्री फार्म काफ़ी बड़े और मॉडर्न हैं। इन पोल्ट्री फार्म में अंडों और चिकन का व्यवसाय होता है। यह भी रोजगार का एक अच्छा माध्यम है। अमेरिकन गांव के लोग डेयरी फार्मिंग या गाय पालन के लिए काफ़ी फेमस हैं। जो लोग अमेरिका में गाय पालन का काम करते हैं उनको यहाँ पर काउबॉय भी कहा जाता है। इनके पास सौ से तीन सौ गाय तक होती हैं। मॉडर्न डेयरी फार्म होता है और ये दूध का और दूध से बने प्रोडक्ट का व्यवसाय करते हैं, जैसे कि पनीर, चॉकलेट, दूध, बटर आदि। दोस्तों, इसके अलावा अमेरिकन गांव वालों का व्यवसाय फार्मर मार्केट में भी होता है। फार्मर मार्केट हर गांव के आसपास होते हैं। यहाँ पर गांव वाले अपना सामान बेचते हैं, जैसे कि सब्जियां, फल, फर्नीचर और दूध से बने उत्पाद जैसे चॉकलेट, पनीर, बटर, चीज़ आदि। अधिकतर फार्मर मार्केट साप्ताहिक लगते हैं, यानी हफ्ते में एक बार। इन फार्मर मार्केट से अमेरिकन गांव के लोगों को काफ़ी मुनाफा होता है। नंबर चार पर बात करते हैं अमेरिकन विलेज फार्मिंग की। दोस्तों, अमेरिका में किसानों के पास खेतीबाड़ी के लिए ज़मीन काफ़ी मात्रा में होती है। अमेरिका में नब्बे परसेंट खेती स्मॉल फैमिली फार्म की है, जो कि अमेरिकन गांव में रहते हैं, और औसतन ज़मीन खेती के लिए उनके पास दो सौ तीस एकड़ की है। अमेरिकन फार्मर खेती के लिए काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हैं। इनके पास कल्टीवेशन के लिए बड़े बड़े ट्रैक्टर, सिंचाई के लिए एडवांस मशीनें जैसे कि sprinkler, drip irrigation, tractor spray आदि, फसलों की कटाई के लिए हार्वेस्टिंग मशीन और लोडिंग के लिए बड़े बड़े ट्रक होते हैं। अमेरिकन किसानों के पास ज़मीन ज़्यादा होने के कारण वे विभिन्न विभिन्न प्रकार की खेती करते हैं, जिससे इनका बिजनेस अच्छा होता है। खेती से अच्छी उपज होती है, जिस कारण इनकी इनकम हाई रहती है। अमेरिका में किसान सबसे ज़्यादा कॉर्न, मक्का, soybean, cotton, fruits, dry fruits, vegetables, दाल और गेहूं चावलों की खेती करते हैं और इनसे इनको बहुत ही अच्छा मुनाफा होता है।
इसके अलावा अमेरिकन फार्मर डेयरी फार्मिंग भी बहुत बड़े स्तर पर करते हैं। इनके डेयरी फार्म वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा मॉडर्न और एडवांस टेक्नोलॉजी के होते हैं। अमेरिकन डेयरी फार्म में अधिकतर काम ऑटोमेटिक मशीनों से किए जाते हैं, जैसे कि पशुओं को चारा खिलाना, उनकी सफाई करना और दूध निकालना जैसे सारे काम ऑटोमेटिक मशीनों से ही किए जाते हैं। अमेरिकन डेयरी फार्म में करीबन सौ से हज़ार गाय तक होती हैं। यहाँ की अधिकतर डेयरी स्मॉल फैमिली फार्म द्वारा चलाई जाती हैं, यानी अमेरिकन गांव में रहने वाले लोगों द्वारा। दोस्तों अब बात करते हैं अमेरिकन गांव में रहने वाले लोगों की इनकम के बारे में। करीबन नब्बे परसेंट फार्मर अमेरिका में स्मॉल फैमिली फार्म है, जिनकी एवरेज इनकम सालाना अस्सी हज़ार अमेरिकन डॉलर से एक लाख बीस हज़ार अमेरिकी डॉलर तक होती है, जो भारत के करीबन सत्तर लाख के बराबर है। इसके अलावा दस परसेंट बिग फार्म फार्मर जिनकी सालाना इनकम करीबन दो लाख अमेरिकी डॉलर से तीन लाख अमेरिकी डॉलर तक होती है, जो भारत के होते हैं डेढ़ करोड़ से तीन करोड़ के बीच में। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो और जानकारी पसंद आए तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि वीडियो में क्या पसंद आया और आप कैसी वीडियो देखना पसंद करते हो। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इससे हमारा हौसला बढ़ता है। Thank you so much for watching.